लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें कालम खगे मुर्गिय नगहा सिद्ध देव महाशिवा कालम समान वर्धनते यतो भाव युगे युगे इसका मतलब है रिशी, मुनी और देवताई, पक्षी और समुद्र के जीव ये सभी समय के साथ बदलते हैं लेकिन आकाश को कोई नहीं बदल सकता अगर ऐसा है तो नश्वर मनुष्य के रूप में हम इतने जिद्धी क्यों है जो सोचा अगर वो नहीं हुआ तो जो हुआ था उसके बारे में सोच कर क्यों चिंता करता है मैं अक्सर आदित्य से बोलती थी बच्पन से वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है एक साधारन खिलौनी की वाच पहनता था उसमें से टाइटन में बदलने के लिए बहुत बहनत करनी पड़ी नई वाच मिलने पर वो पुरानी वाच को किसी को देता भी नहीं और फेकता भी नहीं अभी भी उसके रूम में पुरानी वाच को दीवार पर कील मार कर लटका कर रखा हुआ है उसमें वो खिलौने की वाच है जो चीज उसे पसंद आ जाती है उसके लिए जित करता है अश्चा जी की बात है इतने छोटे बच्चे में इतनी सारी क्वालिटीज और भी एक हैरानी की बात है कॉलेज जाने के लिए उसने गाड़ी मांगे ठीक है गर में जो कार है उसमें से जो पसंद है वो लेकर जा लेकिन उसने कहा कि नहीं मुझे बाइक ही चाहिए या BMW शोरूम में अपना रशीद है ना लेटेस्ट मोटर बाइक वो कराने के लिए कह दिया उसे आदित्य ने कहा नहीं मुझे बुलेट चाहिए वो भी अपने दादा जी की बुलेट चाहिए और इस बात के लिए उसने जित पकड़ लिए और उसी बुलेट में कॉलेज जाय करता था उसके घर छोड़े असी दिन हो गए है उसके बारे में हम पिना सोचे जी रहे हैं क्या आट सो दिन भी हो गए हो तो क्या हुआ आइडोंट केर उसकी कोई ग्रेट लव स्टोरी नहीं है मैं क्या करूँ इसमें मा असी दिन नहीं हुए पूरे 82 दिन हो चुके हैं उसे घर से निकाल कर एक बात अच्छी तरह से याद रखना लाइफ के अगर किसी भी सब्ज़क्ट में हम डीपली जाएंगे तो सिर्फ जीरो हासिल होगा और तुम्हारा भाई उस जीरो के बहुत ही करीब है मूर्ती गारी स्टाट करो यह पागल यह मेरी नाइटी है बत्वमीज नाइटी है झाल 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 रिखन नहीं तरी उसके ज़रुड़त नहीं, सुर्फ नीचे फार्श के रहा है, doe के रहा है मैं तो है, keep it. कटे रहोथा. शिट एफ जब दो वह अजीब गाने क्यों एठ आप अब आप इज़री है क्या प्लीज गो ना यह रहाँ सब्सक्राइब दो मिनिट में जाएगा लेसन आप एड व्यूर्स्ट ताइम वह और में अकेले में वाले हैं अट्रीज को ओना बेबिए अपना वी तो फरस्टाइम है वह वेट कर लेगा ओंट वरी प्लीज लिए आप से लीव मी लीव मिया बोदार लॉप मैंने बुलाई था तूने बुलाई था नगुगए तो कहांगा तौने गई था तो प्यार हुआ एक हिरा है डार्दिंग आँ लेखा लेखार तुमने बोला था ना मेरे सेमिनार मिस किया था अबी आओगी अड्रेस दू क्या शला कम तुदे सेमिनार होल सर ए नो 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 मेरे फ्लाट पर आना है इडियुट हाँ बोल भै बार्देफ जरा मोखोली है उस जिंदरे क्लिनिक पैदा तो एक लड़की ने मुझे देखके कहा था कि मैं बहुत हैंसम हूँ याद है हाँ दीपती है मेरी फैमिली फ्रेंड क्या हुआ बुलाओंगा तो फ्लैट पर आएगी क्या फ्लैट में यह भाई मेरी बातमान श्यांत्रेफ पता चलेगा तो बहुत बिज्जती हो जाएगी यह ऐसा कुछ नहीं होगा वह आएगी या नहीं यह उसका ओल्रेटी बॉइफ्रेंड है नेक्स यह उसकी शादी है समझने की कोशिश कर ओ नेक्स यह ना अभी बुलाँगा तो आएगी यह आएगी या नहीं मेडिकल साइको दिन बे दिन तू इतना चीप बिहेव कर रहा है नहीं आएगी वो लड़की तू अपनी अरकते बंद करो और समीरा को भूल जा क्या कर रहे हो उमें देता हूना वॉटो अटो हेई अरे यह क्या बाई तुम्हे ओटो में शुशु कर दिया क्या कहा डायपर अब अरे जब आता है तुम्हें पता नहीं चलता क्या सुभे शुबे गारी को गंदा कर दिया अच्छी हम शुशु किया होगा मीरा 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 क्या का रही हो इडिट मुझ खोलो अपना क्या खा रही हो चिकन खा रही हो थुको थुको बाहर निकालो किस ने दिया चिकन तुम्हे सर कुत्ते चिकन खाते सर मैश्वरी तुमसे कितनी बाहर खाया है इसे कुत्ता मत काओ सौरी सर मीरा ने तुम्हें कोई तकलीफ दिये क्या इसका शिट विट भी मैं ही क्लीन करता हू ना तो भर तुम्हें इतनी तकलीफ क्यों चिकन कब से खाना शुरू कर दिया वेट से नॉन्वेड बन गई इस ने कहा था क्या आपसे इस ने कहा था क्या बोली कि जाओ जाके अपना काम करो क्या करती है मीरा तुम्हारे चेरस यह मुस्कुराट और हसी गाय अब कर दूंगा देख रही है मीरा यहां में देखे कैसे हस रही है दीपा आज फोर राज की सरजरी है ज़रा साफधान रहना और डार्ट मत खाना हां अलार बर आजब नहीं रहला है पुर्क्राइब रहुम्हार बीदोर बुम्हार ऑचा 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 उपाचा दिस इस क्लासिक केस ऑफ एंगिलर माल यूनियन ऑफ फीमा चाचा आप भी सुनिये आपके लिए भी है जैसे स्किन कटने के बार ठीक हो जाती है वैसे हड्डिया भी हो जाती है पिछली बार फ्रैक्चर हुआ था था थो एक लोकल डॉक्टर के मदद से अपने क्रेप पटी लगाई थी यह ठीक नहीं है इससे हड्डी ठीक तो हो गई लेकिन एक गलत आंगल में है इसकी वज़े से आपकी मोबिलिटी अफेक्ट हो गए और आपको दर्द भी हो रहा है तो अब हमें काम करेंगे हम इसे ब्रेक करेंगे जो एक्सेस है उसे काट देंगे और इसे स्क चाचा यह प्रोसीजर है यह कोई टेंशन नहीं है जब क्रिकट खेलते हैं तो पिछे नहीं साफ करते हैं पुरा ग्राउंड साफ करते हैं न वैसा ही समझ लीजिए को के कुछ टेंशन नहीं ओके यूल बी ओल राइट तो अब उस पेशन का मामला सेटल हो गया क्या हो गया सर बेड नमबर 18 के लिए उटी रेडी करो सर उनके जोतिश नहीं का था आज का दिन अच्छा नहीं है तो सर्जरी कल कर सकते हैं मैं कल नहीं आने वाला मुझे कल मीरा को पार्क में लेकर जाना है तो फिर कैसे सर कैसे क क्या मतलग है पेशन से जाकर काओ कि पहले उसे सेप्टिक हो चुका है अगर आज ऑप्रेशन नहीं किया तो उसके पैर के साथ कुछ और भी काटना पड़ेगा ओके दीपा तो मोटी तयार करो ओके सिस्टर सर एमो ने लॉग बुक में एंटर करने से मना किया है और पिछले दो महिने से बहुत ज्यादा पेशन्ट आ रहे हैं इसलिए कोई प्रॉब्लम ना हो जाए सर यह यह लॉग बुक का जमेला फिरसा क्यों आ रहा है डूंट ब्रिंदिस शिट तो मी तोलसी यूग है अडल सर जी बुक मणा कि अवारे प्रेव बुक में कोई लॉग है अवारे भी बुक में सब्सक्राइब बुक मी करता है और एक्क फर्क बादालीग फिर्ड़्स प्रॉग करने सर यह मांणाय करते वूग्स है यह जग एक बढल पक बड़ दिए उब उन्साब कर दोला हुआ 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 हु कि अधिए कि बॉइज शोरी यह कोई प्रोब्लम नहीं प्रोब्ड जाए अधि कि तरण कट का हम यह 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 तर और कहां यह संभाल कर अपने हाथ से ठक अगर अंदर गया तो अंदर का हिस्टा जल जाएगा कि तरे ले चट्डी पेनने में भी बहुत तकलीफ होगी याद रखना है तुमने कैसे मेडी कॉस्ट हो यार फर्स्टेट केट बैग लानी चाहिए थी ना यह चश्मीश हमें क्या सपना है था कि सर फुटबोल मेच में पार्टी करने वाले है इस वक्त सेंट पैट्रिक्स ल तु गोल करके दिखा तु ने गोल किया ना शेहर के बीच बिना कपड़ों के भागोंगा आजा दिखा कितना दम है कम ओन गोल कर कम ओन कि अधि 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 तु अधि झाट यह कि अधि इस अधि आधि इस वाग्राइट प्लीज इस क ஆ कि onlar कि आप एफ беспā cl該 कि अपस कि यहाँ कि बच्पप्पप कि यहाँ ! कि यहाँ!! कि आर यहीं!! कि आर यह साव रेख एफ एफ्टित है घुष के लोने में तीन मिट बाती इस बार भी एकड़ हमारा यहोगा कमान वोइस अब होगा देख दो आधी पीछे देख आधी पीछे ठेक़ आधी पीछे आधी पीछे है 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 एप ए तरुन मेरे लिए जाकर इस ग्राउन का गेट बंद करके आना प्लीज यार अधी नौ अधी नौ इसको चोड़ना मतादी इसके मूबलात मार अधी चोड़ना ने इसको बचके नहीं जाना चाहिए यह कमीने अंकल वो नीचे रख मेरे भी सिक्सपैक है बता है गया है आदी तुने जिसे गाली दी वो आदमी पता है कौन था हमारे स्टेट का फुटबॉल कन्वीनर तुमने तो उसे इतनी जद्दी कि उसे गूस बंस आ गए होंगे कब रखकर सीधा रास्ता पकड़के चला गया वो जानता था कब हमारा है इसलिए वहीं छोड़के चला के यह ज़रा पानी देना आदी डीन तुम्हें बुला रहे है गुड मारिंग और वेरी वार्म वेलकम तो आल निव इस्टुदेंट्स सौ साल के पुराने इतिहास के इस कॉलेज में आकर आपको कैसा मैसूस हो रहा ह और यह जो कॉलेज है कमीन दिस इस डॉक्टर अदित्य वर्मा वन अफ आवर हाउस सर्जन आप सभी छात्रों को इन से जरूर मिलना चाहिए मेरे कहने का मतलब यह है कि यह सेंट पैट्रिक क्या उन कुछ चात्रों में से एक है जिनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत हुमगा लेकिन एंगर मेनेजमेंट में शुन्य लेकिन एंगर मेनेजमेंट में आप सब के लिए मेडिकल प्रोफेशन में जो इनसान गुस्से को कंट्रोल नहीं कर सकता वो एक सर्जिकल ब्लेट की तरह मडरर के समान है चीजों को नापसंद करना, गुस्सा करना, रशब बलड, एड्रिनिलिन ये सब कुछ एक आम इनसान के लिए सौभाविक बात है लेकिन जब आप इन सब चीजों को इगनोर करोगे तभी आप पेशन को बचा पाओगे और अगर आप ऐसा नहीं कर पाओगे तो ये डिगरी बेकार है अकेडमी में कम मार्क्स बरदाश्ट किया जा सकता है लेकिन अगर गुस्षे को कंट्रोल नहीं कर पाओगे तो उसे बरदाश्ट नहीं किया जा सकता सर पूरे मैच का वीडियो है सर अगर आप कहें तो मैं दिखा सकता हूँ मैं इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता और ना ही मैं कुछ देखना चाहता हूँ तुम्हें एक महिने के लिए सस्पेंट किया जाता है तुम अगर चाहो तो कॉलेज छोड़ कर जा सकते हो फुटबॉल इस वाइलेंट स्पोर्ट सर इस गेम को अबजेक्टिव है उपोनेंट की गोल पोस्ट में गोल करना और उपोनेंट को हम पर गोल करने से रोकना तुम मुझे रूल्स सिखा रहे हो नहीं सर, मैं तो रेजरवेशन बता रहा है आप सुनेंगे सर इस गेम में बलड़ी सेल्फ रिस्पेक्ट है एक जंग जैसी वार लाइक फील होती है इसमें और उस फीलिंग की वज़े है ये कॉलेज मैंने कॉलेज के बारे में बहुत सोचा सर बहुत सोचा और इसलिए मैंने अपने गुस्से को काबू भी किया लेकिन आखों के सामने कर कुछ गलत होगा तो मैं चुप नहीं बैठ सकता सर वरना मेरा चुप रहना आदत बन जाएगी सिर्फ ग्राउड में ही नहीं, लाइफ में भी तो तुमने कौन सी आदत ढाली है लोगों को मारने की तुम किसी भी इंसान पर हाथ नहीं उठा सकते इसाने की वसे सामने आप की ये कोई ज़रुरत नहीं कोई ज़रुद नहीं एंड फ्रांक्ली सर्व इसी वाक्ति कॉलेज छोड़ रहा हूं तो तुम कॉलेज छोड़कर जा रहे हो आखिर गुश्टे से जीवन में क्या हासिल करना चाहते हो तुम आप समझ नहीं पाएंगे सर आप इस कॉलेज के दीन है एन एंप्लोई दुटी मैं इस कॉलेज का स्टुडेंट हू यह मेरा कॉलेज है शो सम बड़ी रस्वेक्ट आफ दी चैंपियन हेलो माम सो यू प्रिपेर तो लीव दे कॉलेज येस माम आदित्या क्या ये सच में जरूरी है खांट यू राइट इन एपालोजी ठीक है एन उसी पेपर्स रेडी हैं डीन से जाकर साइन करवा लो ओ डीन पेरेंट्स के साथ मीटिंग में है तुम्हें दो गांटे वेट करना पड़ेगा और्लराइट अरे पूरा एक करोगे है अ कर दो पिंक चुडिदार और लेड़ी गैंग जाए किसे हमें लेड़ी खुड़ी कि नाए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो का अ a जुट मुटके अ क्योना ओल याए वह षूदुट के दो कर दो, के अ ताफन में आणर्यां देन्हा वहूद लोट शूदर भाल किया गए वहूद।omina कॉन सी लड़की है वो पिंक अलर के ड्रेस वाल एड़की को देख रही है क्यूट है नहीं है ए बच्ची चलो जा नाम क्या है तेरा मीरा मेरा शटी शटी मैंगलोर सटले इंचन नहीं बट शीज फ्रम पुट्टूर 30 किलो मेटर फ्रम यह नाम क्या बता है ए बच्ची सर नाम पूछ रहा है ना तो बता मीरा अच्छी है ना यह भी लट्टू हो गया था इस पर हां पापा अधित्य हमारे मेनेजर सुन्दर है ना उनकी कजिन डॉर्टर ने तुम्हारे कॉलिज में जॉइन किया है हमारे कॉलिज है और तेरा कॉलिज तो रैगिंग पूछ ने मुझे फोन करने के लिए ठीक है मैं देख लूँगा पापा फूटबॉल मैच कैसा राप उचिये अरे हां तेरा भाई पूछ रहा है फुटबॉल मैच में क्या हुआ हूआ है थोड़ी सी लड़ाई हुई मैंने थोड़ा मारा क्या हूआ हूआ यह क्या कह रहा तु अल्ड़ी सस्पेंड है यार तुझे सच में यह सब चाहिए यहार धिगरी खतम करना ही अपने आपने सर्दद है यह वो क्या है रहे है अधी उसने तुम्हें देखा नहीं है तु चुप चुप यहां से निकल जा यह लड़की पागल है क्या वाट्सपर लोकिशन श आपकर्स फॉर्टी सी ओपीडी डिजीजस मैं जानता हूं पर स्मोक करता है आदत है तुम्हारे पापा इस बारे में जानते हैं नहीं जानते हैं लेकिन वह पूछेंगे तो जूट नहीं कहूंगा ओके इम अनोहर शेटी तुम्हारे फादर के मैनेजर सुन्दर उनका फ अधिकार जमाकर इसे मार सकता हूं अगर इसने कम माक्स लाइ शी बी जूनियर आप यूटा से आयो राइंक ओडर तुम किस कोटे से हो मैनेजमेंट कोटे से ना के सेट में सेट में त्वनिसेग्स्त मैं बहुत पसंद है इसलिए ये कॉलेज सेलेकिया मैं अगे अंकिल त बाइ मीरा चलते हैं अंकल डोंट वारी मैं से अंवालूंगा नो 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 ऐसे स्टार्ट होता है ये गाना ये वो इधरा रहा है क्या हर गड़ी हर गड़ी बदल रही है रूपस जिंदगी चाहू है कभी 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 है धूप जिंदगी हर पल यहां जी भर जी यो जो है समा अरे यह वह जा रही है पता नहीं ही वाट यहां जाना की चलिए अधित्यसा क्या ओ देख अरे हां सब्सक्राइब देखते हैं यहां का कांपस कैसा है अच्छा है खाना आवाना ठीक है अच्छा है अच्छा है गुट गुट अच्छा है हूस्टल अच्छा है हूं अन्ताक्षरी खेल रही थी हां तुम्हारे पापा चले गए हूं किसी नहीं देखा किसी नहीं देखा है हम लोग उने भी नहीं देखा जाओ अंताक्षरी खेलो किसी नहीं देखा किसी नहीं देखा किसी नहीं देखा तुमं देखा खुरो टो जुट से कि दुटे हैं का ले दुटे है कि टुटे हैं ग्रुमाश्ट मिर अड़ युबाख मीरा यह नॉर्मल डिग्री नहीं है MBBS है कॉलिज में जॉइन होते ही यहां से तयार होना चाहिए कि हम डॉक्टर बनने वाले हैं और वहां क्या कर रही हो तुम फोकस अन दे बोर्ट बैक यू you you see these fat chicks they're like teddy bears वो काफी warm होती है काफी loyal होती है normally do लड़कियां अच्छी दोस नहीं बन सकते पर एक खुबसूरत लड़की और एक मोटी लड़की a good looking chick and a fat chick जहां तेटली कॉंबिनेशन इस प्रेंशिब वर्क तुम्हारा नाम क्या रागीनी रागीनी मीरा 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 रागीनी तरण्स बन जाओ ओके मैं होस्टिल में बात कर लोंगे हुं में बन जाओगे ओके आज कौन सी क्लास है प्रभाकर सर की अनाटोमी टॉपिक क्या है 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 ठीक है मेरे साथ है मैं मांस्टर्स के लिए प्रिपेर करना हूँ तो तुम्हें बता दूंगा और खुद भी रिवाइस कर लूँगा कर लूँगा प्रभाइस कर लूँगा नेल प्रभाइस कर लूँगा इंगा जो अच्छ तूपिक है क्या होता है मिरा अप्र तॉर्स परतिर फिर से कॉल करके देखना क्या प्रोबलम है तुझे थोड़ा साभी सब्रें नहीं है क्या तुने जलन लिया है या कूदी मार के आ है एक बार ट्राइ करना शायद जवाब दे देगी करके तो देख यह मैंने उसे फोन किया था लेकिन फोन नहीं उठाया यह देख क्य नहीं उठा रही है यह ले फोन करके खुदी पूछ ले अरे वैसे नहीं या अगर वो निकल गए होंगे तो पांच-दस मिनिट में पहुंच जाना चाहिए ना यह मैंने तेरा नाम लेकर फर्स्ट टेप तो क्लियर कर दिया कोई उसके पास में नहीं जाएगा अब तू भ यार जब छोटी सी चोट है बीर चाहिए क्या कहीं गुशादी होगी अरे दरवाजे से टकरा गिया था उस दरवाजे का साइज पांच फिट और दो इंच होगा हां शौट हैर एक जीन्स के साथ साथ बार कुर्ती बदलती है अधी अभी गॉल्स होस्टल से आ रहा हूं मै यह स्दूर धरनी बदल जाला भी एक रादल तो वृभ गुछ यह यह दो कि रहा है उस पुछी जुक्या क्या से जकले यह देन का से घुछार ग्त्स एड़ यह भी बैंगलूरी में अऑन भी उसके थच्श में नहीं होँ हूं ए डॉर कितने मने तक तुए रहने बाला कि अलो तु क्या बोल्राइक कमीन? कौन है वो? हाई! कौन है वो? अली, तु भाई रुक्मी आराओ दु कौन है शूल आरु वरन भी आरे क्या अले आरे अरे यह आरे अरे रुक्ना! कोई बात नहीं इटियर्ट्स दूं कराइब हैं दूं कराइब है अधिस आधिस इतनी सी बात के लिए रोकियो रही हो जाओ ना हलो बाहर चलते हैं सेर दूसरे कॉलेज के रड़के कैंपस में तुम क्या उखाड रहे थे अच्छी सर वो लोग पूरे छे लोग थे लोग थे बोलना उसी खॉलज के रड़के आये थे सर उन्होंने पुशा आदित वर्मा की गलफेंड कौन है प्थाई चलने के बाद गलाच जगह पर कलर लगा है सर मुझे बताओ कहां कहां पर रंग लगा है सर यहां पर और यहां पर भी सर शमार शमार पहरा समार एए देखो कौन आया है देश बॉल्ट बल्ले के साथ फुटबॉल चैंपियन चला जा जा कुछ जबनें चोल्ड थूर तुन्हें देखा tukar नहीं थेका subject दो私भाश occart करनें ति अर्मारो गोफी सुब्र आप कर दो वो मर जाएगा रिलेक्स आदी जब हम यहाँ है तो यह आलत है छे महीने बाद हम नहीं होंगे तो क्या आलत हो कि इसके देखबाल कौन करेगा इस बात की कौन गारंटी देगा कि यह सब दुबारा नहीं होगा एक कमीने इससे देनी होगे गारंटी चीजिए। बिल्फ, भया जेख़ अब त्याम,bn बोल्मिला का ना का तोत यादने भा end वोल्मिला कैंजिए। को बोल्म tu आदे, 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 क्षणित, कीया आ, यार, यार, फिर फिर पश्ते हैं? मुझा वा लड़के बहुत पसंद हैं। वे लिजव अंप फिजिकली ग्न finer हीएंग वोल्ट और मैंने यहाँ पर सिर्फ एक बात सीखी है कि हम सब पर किसी एक इंसान का सबसे खास असर होता है मेरे लिए वो इंसान ये लड़की है इसे कुछ हुआ रहा तो I'll be the most affected, you understand? एसमार, तुने चो किया वो गलत था प्रोमस में राइट नओ, I have no bloody patience प्रोमस में राइट नओ, प्रोमस में राइट नओ तु एसा परसे नहीं करेगा प्रोमस में राइट नओ प्रोमस में राइट नओ प्रोमस यार ऐसी नोबत पर नहीं आएगी और अब भार बे जा तुम तुम और तुम ही प्रोमस में राइट नओ इंट्रोमस में राइट नहीं करेगा तु ऐसा ही होगा ना मा मा बहुत लूस टक छोड़ रहा है मा उसकी बात सुनती ना तो आप खोद उसे शर्ट पकड़कर मार देती क्या नहीं मा नहीं नहीं एक ठीक है क्लेनिक में जाकर बात करता हूँ भाई कमपेरिंग एफिशेंसी ओफ मेंचल तो भाई तु इस मूड पर डिशिस लिख रहा है क्या कमाल कर रहा है यार इस मूड में ब्रेंशाप होता है ए उन मचलियों को तु ने बोतल में क्यो रख खाय रहे है मेरा पडोसी पीटर है न वो इनने छोड़ कर चला गया पूरी रात ये लोग मुझे सोने ही नहीं दे रहे थे बार बार टका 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 कर रहे तो इनने अलग अलग बोटल में रख दिया है देख रहा है क्या कमाल का आइडिया है अब क्या करेंगी देख या जिस दुनिया में हम खुश नहीं मा कोई और खुश नहीं होना चाहिए समझा है क्या हुआ क्या हुआ इसकी तो अदे रुख जबने अदे वापरे अदे क्या कर रहा अदे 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 तु पागल है क्या तु उसे मारने के लिए जारा था उसका दिमाग खराब है क्या दस ग्लास तोड़ चुकी है वो मेरा कोल्डन ड्रॉप ग्लास इसलेद उसको मारेगा सिटी में उनका भी गैंग होता है पता है आजेगी ना तो पुरी इजद उतार देगी तू भी ना एक नमर का पागल है उसे जाब देखो ग्लास टूंच हट्जा क्या हुआ तांके लगा रही है अ उम्र क्या इसकी नाइटीन तो टांके लगाने की क्या ज़रूरत है इस उम्र में बौड़ी सेल्फ इल नहीं करती तामाशा देख रहा हो बता नहीं सकते क्या अरे यारभी अभी तो आया या इटियाट्स MBBS खत्मोंने से पहले सर्जरी करने के कुझली आ रही है ये गिनिपे के तुमारी पढ़ाय किया ये कॉपी करके पास हुए हो चल उट ये डीपली कट गया है काफे ब्लीडिंग होई है ये सब बुक्स के एसाब से नहीं होता बेसिक फर्स टेट से ठीक हो जाएगी थोड़ा दर्द होगा लेकिन मेरे लिए सेल हो के बेना चपल के कहां गूम रही थी जाकर बात कर ये ये जाकर बात कर ये जाकर एक वील्चर लेकर रहा पोचूंगा तो बताएगा क्या मीरा को बीच हाउस लेकर जाएंगे उसका कट काफी टीप है तो होस्टिल में रहना उसके लिए मुश्किल हो जाएगा बेचारी बच्ची है क्या है कुछ बड़ा प्लान कर रहा है सीरसली बात करते हैं न इंडर्नल्स आ रहे है वो रखना ऐसे उसकी बॉड़ी पर चित्र बनाने के लिए नहीं का तु जा के वील्चर लेकर आएगा अब तू कहा जा रहा है यार गोल्स ऑस्टल में लेकिन तू वहाँ पर क्यों जा रहा है जुनियर ऑस्टल में बीर की बॉटल कहां से आई तुम सब बीर पीती हो क्या है नहीं सो वह आएगी तो बताना मेरा लोकल गार्डियन के घर गई है नाइड्रेस वगेरा रख दिया उपर है वो वो दोनों भी वो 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 प्रणेचर बॉब्स है वो लेगा वीव दाएगी है वो बॉब्स है वो और रख बॉब्स है? मेरा के कपड़े वहां सूख रहा है उधर मेरे कपड़े भी सूख रहे है नहीं वो तो मैंने पोटली में बांध कर यहीं क्या मतलब पोटली में बांध के रखा है तुम लोग कई बाहर जाना चाहते है नए अच्छा फिल्म देखने जाना है हाँ जारे जारे तुम्हें पैसे चाहिए नहीं जरूत होगी तो हम खुद भीक मांग लेंगे चलो ठीक कुछ कहा तुम लोगों नहीं दरवाजा ठीक से बंद करने को बूला आदी तुम्हें मेरे बार में सबसे सिदा क्या पसंद है तुम्हारी सांस देने की स्टाइल मुझे पसंद है यह तुम्हारा प्रोश है यह क्या देख रहा है मुझे पटा है यह लड़की हमेशा यही रहने वाली है अगर तुम्हें रोज पार्क या फिल्म जाने के लिए के लिए गा तो ऐसे कैसे चलेगा मेरी बात समझ में आरी है ना तू और दरुन कैंपस में शिफ्ट हो जा यह इसमें तू भी कम नहीं है मैं यहाँ यहाँ रेंट देता हूँ यहाँ चल जाना यार मीरा क्या हुआ अज मेरा बर्दे है हेपी बार्दे पर बार्दे हेपी बार्दे तरुन यहां इसमें तेरी बुक्स है इसमें तेरे कपड़े और उसमें तेरे गैजट्स है और कुछ तो बचा नहीं है ना ओ मीरा तुम्हारी एक्जाम्स तो खत्म हो गए ना तुम अभी तक निगली नहीं है है हम लोग पर्सों जा रहे हैं तुन अब तक अपना समान पैक नहीं किया कल कर लूंगा आधी है मैं दो दिन और यहां रह सकती हूं कि बेबी यह सब गुडबाय बुडबाय मुझसे नहीं होता है लेकिन अगर तुम मैंगलोर में ही रहोगी तो मैं यह जगया नहीं छोड़ पाऊंगा तुम कल चली चाहो ओक्य है तुम मसूरी चाहो के और मैं चन नहीं चाहोंगी पर सेम डे प्लीज बेबी तुम समझ क्यों नहीं रहिया पहले यह सब डिसकस हो चुका है ना बेबी फिर आप यह क्यों हमने टिकेट्स बुक कर लिए हैं तुमने अपना लगेच पाक किया ना हां एह यह बीज़ा हौज हमारा टाइम पास फाइनलि यह हाउजी मैगलोर सैंट पैक्क सफॉलाइफ कोहर ही रूटी फंज़ जॉली है क्या कहत्म होगया खत्म होगया जैसे यहां कुई मर गया क्या वह यूक जा मैं मसूरी जा रहा हूँ, तू खुद का एक क्लिनिक शुरू करने वाला है, देखते हैं तीन साल में कौन कहां रहेगा, जब देखो तब नॉस्टाल्जिया की बाते करके पकाता है, तुझे क्या कमी है, है गाइस, गैस वाट, अपने रागव सर्फूर्ति का वीडियो अप बेबी, तुम गुस्सा मत होना, क्या मैं दो और दिन यहां रह सकती हों, बेबी, प्लीज, बेबी, लेट्स किस तोनाइट, क्या का, क्या का, क्या का, किस, I'm serious, ए तरुण, मेरी बात मान फस मत जाना, रहने दे, मैंने कभी तुम्हें बेबी कह कर बुलाया है, क्या अरे व अपना पहला कदम बढ़ाओ, आदी, आदी, तुम सुन रहे हो, बेबी, बेबी, लेसन, बेबी, सुनो, सिर्फ टू डेज, प्लीज, प्लीज, है, मैंने तुम्हें एक बार कहा, तो समझ में नहीं आता क्या, दो दिन से टू डेज, टू डेज करके इरिटेट कर रहे हो, मैं मर गया हो, क्या, बेबी, ऐसा क्या हो गया, बेबी, इसके, बेबी, बेबी, इसके लिए कोई रोता है क्या, यहाँ देखो, दोंट क्राई बेबी, I'm sorry, I'm sorry, बेब, मेरा तुम पागल हो गई है, इतनी दूर कैसे पहुचे, बस में, बस, बेबी, हमें दूर हो, फिफ्टीन डेज भी नहीं हुए, मुझे इसा लग रहा है कि फिफ्टीन यहस हो गए है, मैं इस्टी हू, होग है, मैं इस अवस्टी है। ग्राटुलेशन्स दॉक्टर मेरा थाइक्स तो यह दुमारा गर बहुत अच्छा है कम इंसाइड आता हूना मा यह अधी यह मेरा भाई है मेधन शेटी अधित्या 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 वार मितन पी है यह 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 मा यह आधी हलो आटी मुझे आप से और अंकल से कुछ बात करनी है इस अंकल है मेरा को अपने साथ ले जाओ अच्छली मेरे भाई की पर सो शादी है और घर पर फंक्शन्स चल रहा है तो इसलिए इसलिए ले जाना था हम एक घंटे में वापस आजाएंगे यहूंए औरिक आण्टी मुझे अजिए आणटी संपर वैंशन्रहिन एक पर इसके भापा क्या अनी के बादी मैं आपको बता सकते हूं आपको वेट करना होगा क्या आपको चाही आपको चाहें आटी कोइए आ अमाँग्स काहांब के अटिया एक खेल और जैंसेंगहांais मेरा मीरा डरने के ज़वरत नहीं है अगॉड अंकल मैं इस बार में आप से पापा कव इने मेरी बाट तो सुनिये अंकल हम पैर ने बाट करपना अंकल आप क्या कर रहे है मेरी गर मेरी घर में रखना ना तो तुम्हारे जैसे लड़के को अपनी बेटी कभी नहीं दूँगा मेरा मेरा उनसे बात करूं या चला जाओ मेरा गो इंसाइट मेरा बहुती रॉंग परस्पेक्टिफ से देख रहे हैं तुम्हारे पापा बैठकर एक्स्पेइन करो ने मेरा मैरा गो इंसाइट मेरा इंसाइट मुप्रा पाइए एलो क्रे निष्चा करे पापा पापा पा hellu क्रे क्रेसं अंव्हारे जार आजाने मिरा तेरे को आपापा तेरे को क्या काम है इधर अप्रण देखना देखना तू मेरा साला यार मुझे तेरी बहन देखना थे यहार समझ गया नव बरो गुट फामली ना प्रो गुट समसें इर फाथर सेट तू भी बिलकुल अपनी बहन पिक है कौन से ग्लास में दू? 10 स्टैंडर्ड यह सब बखवास बंद कर दें और जारा पढ़ाई पर द्यान दें समझा? समझा ना? यह लोग तेरी क्लास लेने क्यों आया है मैंने कहाँ पार्टी दूना पार्टी देगा पार्टी देगा पार्टी पार्टी यह लो यह जाके पापा को बोल मैंने तुझे भी किस किया क्या हुआ अदित? पापा मैंने अपको बताया नहीं बट देज्डस गर्ल बताने वाला था कि जस्ट टेल में वाट वाट वैपन हाँ वही पापा मीरा नाम के लड़की है यह रिली लव हर छह मैने से उसे देखा नहीं था तो उसके घर पे गया उसके टेरिस पर था we were in a private space suddenly उसके पापा आ गया है उन्होंने situation को समझा नहीं यह कैसी बातें कर रहा है मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है यह सब करने के क्या ज़रूद थी पापा we were meeting after six months meeting for what वही बता रहा हूँ पापा हम private space में थे terrace के corner में थे suddenly उस तरफ से उसके पापा आ गया है उन्होंने कुछ देखा कुछ समझा और तो पहले यह बता यह private space क्या होता है अरे यार तुने समझा ना private space यह तु क्या पोल रहा है आती बता ना क्या है वो आपकी शादी हुई तब आपकी age क्या थी मेरी उम्र हाँ, what was your age पर मेरी उमर से क्या मतलब है तुज़े एस सिड, रुकना यार शादी हुई थी थी तब आपकी age क्या थी 23 तो के नो, what's my age इस से उसका क्या संबन्न है डाड, मेरी age क्या है यह क्या है, यह क्या है सिड़र यह कहना क्या चाह रहा है मेरि उम्र क्या है नाट इंदर चलके बात करतें जलिए अन्दर चल के बिटा, मेरी बास सुनो, अगर शादी करनी है तो अपने पापा से को, पापा, मैं शादी करना चाहता हूँ, शादी करा दो, खुद ही शादी की बात करोगे तो यह अच्छा नहीं है न, घलत बात है बिटा. मैं और मीरा, हम लोग दोनों प्राइवेट स्पेस में थे, जब यह बात पापा से कही तो वो मुझसे बार-बार वही सवाल कर रहे थे, बताओ, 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 इसका मतलब क्या है, दादी उनकी समझ में नहीं आ रहा था, he just doesn't understand. यह क्या कोई समझने की बात है बिटा, प्यार करना हो, तो कॉलेज की लाइफ ठीक ठाक लगती है, लेकिन शादी करनी एक अलग ही बात होती है, तुम्हें कई लोग उसे मिलना होगा, कई लोग तुम्हें जच करेंगे, कई लोग तुम्हें बताएंगे कि क्या करना है और और दादाजी सेम कास के थे, इसलिए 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 बॉक आउट हो गया, हाँ, ऐसा बिलकुल भी नहीं है, इतना इसे वेसे कुछ भी नहीं था, मेरी माँ और मेरी चाची ने, मुझे बहुत डाटा था, कहा कि इसे दिल्ली पढ़ाय के लिए बेजा था, और देखो क्या हो गया, इसनी तो हमारी इज़त मिट्टी में मिला कर रख दी, ऐसी और भी बाते कहीं, ये सब तो कॉमन है, ऐसा हर जगे होता है, वेन वोमन फॉल्स अनलाव, हर प्रियारिटी सा डिफरेंट, ठीक है, अगर उन्होंने कहा कि तुम लोग ने कुछ किया नहीं है, तो आप क्या करेंगे, मैं मनाओंगी, और अगर वो किसी भी कीमत पर हर्गिस नहीं मानेंगे, तो आप क्या करेंगे, मैं फिर भी मनाने के कोशिश करूँगी, अरे दादी मीरा के डाट बहुत गुस्से वाले हैं, हाँ, वो तुमें गुस्से वाले लिखते हैं, लेकिन फिर भी वो उस लड़की के पिता है, पहले तुम अपने अगोसे को काबू में रखो, दादी मा, मीरा, आजा बीटी, कम, इसकी जरूरत नहीं है, बैठ जाओ, तुम दोनों की जुड़ी बहुत प्यारी है, चिंदा करने की कोई जरूरत नहीं है, तुम दोनों एक साथ लंबी उम्र तक बहुत खुश रहोगे, ठीक है न, देख, मुझे पर विश्वास है के नहीं, ठीक है, आदी, यह तुम्हारा रूम है, हमारे बारे में पापा से बात की, नहीं की, अच्छा हुआ, बात मत करो, क्यूं, क्यूंकि उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा, बात मत करो, तुमने मेरे बहाई को चुमा, हाँ, चुमा, कव तो तुम्हारे पापा, माँ और बेन को भी चुमा, सोमझ में नहीं आ रहा है, हस क्यों रही हो, बेबी, हमारी फर्स्ट नाइट यही होगी, फर्स्ट नाइट, बलड़ी 549 नाइट, यू कीप कांट, नहीं, ऐसे ही, टाइंप पास के लिए, फिर इतना एक्जाक्ली कैसे बता सकते हो 549 ताइम्स तुम्हें कैसे बता 549 करेक्ट नहीं है यू कीप काउंट बेबी लेट्स बेकिट 550 यहां अबी इसमें गलत किया पापा आदी उस लड़की को बहुत पसंद करता है मैटर कॉम्प्लिकेट होने से पहले खुद उनसे जाकर बात करते हैं यह कैसी बातें कर रहा है दो दिन बात तेरी शादी है और तू उनसे बात करने के लिए कह रहा है अगर उससे कोई गलती होती है तो उसका जिम्मेदार वो खुद ही होगा उसने हमसे पूछ कर कुछ नहीं किया कोई जरूरत नहीं है उसे खुद ही बात करने दो हाई पापा गर पर है वहें रुक जाओ अंदर मताना अंकल उस दिन जो हो उसके लिए सोरी बट प्लीज उसके बेसिस पर हमें जजमत कीजिएगा मुझे मीरा बहुत पसंद है मैं इसका बहुत खयाल रखूँगा मैंने अपना MS पूरा कर लिया है कहीं भी जॉब करूँगा तो मंतली दो लाक सालरी मिल जाएगी अंकल आपसे ज्यादा अच्छे से इसका खयाल रखूँगा I think अगर हमारी फैमिलीज मिलकर बात करेंगी तो you'll have more confidence in the matter मुझे पता है कि तुम एक बहुत बड़े अमीर घराने से ताल्लुक रखते हो नहीं अंकल मेरा ये कहने का इरादा नहीं था You're misunderstanding अंकल मुझे अच्छी तरह से पता है तुम अपनी अमेरी का घमंड दिखा रहे हो मुझे अंकल आइनो आपको लग रहा है कि हमारे लिए ये बच्चों का खेल है बड़ प्लीज अगर आप इन बातों को ज़रा ओपन माइंड रखकर सोचेंगे तो तो शायद हम समझ पाएंगे कि हम दोनों के प्यार में कितनी डेफ्थ है अईसे शब्दों का भी इस्तेमाल करते हो क्या तुम पापा प्लीज लट इम फिनिश पापा शट अप तुम अपनी जुबान बं रखो इस दड़के को वापस क्यों लेकर आई एक बार भी अपने परिवार के बारे मैं नहीं सोचा अब मेरी बात सुनो मेरी बेटी की शादी मेरी कास्ट में और मेरे बराबर वाले से होगी यही मेरा सपना है और यही मेरा सम्मान होगा सुची यह वही है ना इस से शादी का सपना अपने मन से निकाल दो प्लीज, प्लीज टोंट तुम्हारा तिमाग कराऊ बैक्या मैं तुमसे कह रहा हूँ कि मैं मीरा से प्यार करता हूँ और मीरा भी मुझसे प्यार करती है and this is how you treat me I'm a bloody surgeon कोई रास्ते पर चलता फिरता रोमियो नहीं हूँ and who the hell is this guy, मीरा if this is how it is if this is how it will be then I've had enough I'm leaving मेरा, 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 प्लीज लिसन तुम्हे अपने पापा को बताना चाहिए हमारे बीच क्या हुआ था क्या हो गया अधी तुम ऐसे बादी क्यों कर रहे हूं मचसे मैं कोई कभी नहीं हूँ जो इनके लिए एक पोईट्री लिख कर दूँगा वैसे बी इनसे कुछ कहना वेस्ट है उनके हिसाब से हमारा साथ रहना ना मुम्किन है रहे उन्हों प्रूर किया तो तो समझते हमारे बीच यह अधी इनके मैं आधी प्लीस को फोन कर चल चल तो है दो आपने दिस अधी तुम क्या कियरे और मेरी खुट समझ नहीं है रादी मेरे इसामने फिल्मी दायला मारोगी न तुम मुह तोड़ दोगा कैसा अपनी है उसे समझ मेंने याता क्या मैं बोलूँगा तू सुनेंगा अधी, that's my father फिर से का, मैंने सुना नहीं वो कौने उससे फार्क नहीं पड़ता मीरा, imagine this is not 2019 imagine करो, आम राजाओं के युग में उन्होंने हमें साथ आने से रोका, इसलिए मैंने तुम्हारे बाप के खिलाफ जंचेड़ दी मैं उन्हें पेड़ियों में बांध का पिंचर में कैद कर देता और फिर उनके सामने तुम से शादी करता मीरा और वो भी ट्रेडिशनल स्टाइल में तुम बागल हो गया हो गया सिर्फ तुम मेरे लिए नहीं तुम्हारे माता पिता, उनके माता पिता, दादी, दादा, सब के सब, सब के सब मेरे लिए पैता हुए है तुम्हारे साथ रहने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं मेरा च्छे घंटे का वक्त देता हूँ, छे घंटे में डिसाइड करो तुम्हें क्या करना और फिर मुझे कॉल करो, तुम्हारे साथ रहने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ मेरा, पर कॉल तभी करना जब तुम मेरे चितनी पाकल हो जाओ, कॉल नहीं आया, तो यू नो मी, प्लीज, आदी, इस इतना कॉंप्लिकेट वाटत, यहां, वाटत, क्या कोंप्लिकेट हो गया, मै्क्सिमम क्या कर सकते हैं, तुम्हारी शादी करवाएंगे ना, गो, गो, मैं श्राब देता हूँ, अपने कास्टवाले से शादी कर लो, आदी, आदी, प्लीज, मीरा, जट म आहसे मुझे छोड़ कर पापा कर ओ मैंकऑय तुम्हारी पुरी परिवार्की सभी तुम्हारी का सब्फ़ मुझाब प्रूपयड क्या हूगा Six Hours, मिरा Dorado y creciendo, maduro en mi tierra Listo para volar mientras mi gente espera Espigas, que fui yo sembrando para ver si germinar Viento de la luz del pensamiento y mitad A San Pedro los traigo entre el aliento y salivar Que suelto cada momento que siento correcto Y lo hago completo y directo Sí, señor Sí, señor Sí, señor Estos caricias de vida quizá Sí, señor Sí, señor Aditya, ¿qué hallo? ¿Por qué? No, no need a drink en bachelor party लेकिन क्यों यार तो पर क्यों पूछ रहे हैं एंजॉय कर, हपँपन, okay? What the hell is this Mira? Mama, there are hundreds and hundreds of males. Why don't you open and read it? It's even more fun. Shimliska, shut up! What rubbish is this Mira? Yes, we have made it very fun. Clothes off, naked, having sex, hundreds and hundreds of times. Shut up! Don't do anything! Who are you doing? Meena, give her a mobile. Is there another girl? when I leave a mobile. I'm gonna watch you. I love you too. I love you too. What's up? What's up about you? What's up about you? I wanna see you buzz now. Pick it up. That's right now. You gotta. Break it down. Speed it up. Just gonna kill us. What's that, what's it? बस्टान बस्टान मुर्थे! मुर्थे ट कर दो कि दो को तो लगए हूआ है कर दो हो कि अ लगए है लन्हार्णिट येफ विम्हार्ण कुमार्णीन है अटे टूलीघस न implies प neuर हाम लूंग मैं थूलीघस अढ़े दितल अदित्या अदित्या दर्वाजा खोल मीरा आई है अदित्या अदित्या दर्वाजा खोल मीरा आई है अदित्या मैंने कब सोचा था मेरी सिंदगी यह बतल जाएगी सब कुछ इतना अच्छा था एक अच्छा पती दो प्यारे बच्चे लेकिन तंबाकों ने सब कुछ पदल दिया अब इस फैलते हुए कैंसर को मेरी चहरे से काटना पड़ेगा कुछ भी पहले जैसा नहीं होगा मैं कभी-कभी सोचता हूं कि यह सिगरेट या बीड़ी पीने का क्या परिणाम होगा क्या यह मेरी स्ट्रोक का कारण बन जाएगा जो मुझे अपने परिवार पर बोज बना देगा क्या यह मेरे फेपड़ों के कैंसर का कारण बन जाएगा क्या ये मुझे मुझे मूग के कैंसर या रिते रोग या एंफिसीमा के तरीब लाएगा अगली बार जब आप सिग्रेट या बीडी पीने की सोचें तो खुद से पूछें ये सिग्रेट या बीडी पीने का क्या परिणाम होगा तम बाकू आज ही छोड़ें लखी है वो अलकोहल के साथ मुर्फी का कॉमिनीशन अखिर उसकी प्रॉबलम क्या है अब क्या बताऊं सर अगर एक पॉइंट भी जादा होता तो कोमा में चला जाता पता है उसके दोपर तक होश माने के चांस है क्या सर तुम इससे नहीं जानते क्या पारती हो मैं निकलता हूं कॉल कर ना I'll call you sir यह जो कि आपने हाथ मेलो आप भी ले लीजिये माथे से लगा कर वेदी पर डालिये शुक्लाम ब्रह्म विचार सार पर्मा माध्याम जगर्जी आपनी विड़ा पुस्का धारनी वेराम जाद्धान काराप हम आस्ते स्वडिक मालिकां चदतीं विद्यां दने सुन्देरां ओम आदवाय नमाः केश वाय नमाः पृतिवी देवताद्यो नमो नमाः सर्वंगल बांगले शिवे करवात पाधिके शर्वे प्रेंडिके जोल्नाराई नमो स्थिपे कितने महान डॉक्टर हो तो फेल उस चीज को फेक दो इसका हाथ इसके सीनी पर है अभी इसकी दादी जिन्दा है पार्थिव कॉल मेरा आव उड़ लाइक टो टॉक्टर दादी मतरसला दोपर को उसकी शादी हो रही है शादी है क्या इसको पता है इसे पता होता तो यह यह थोड़ी होता कल ही तो मैंने उनसे कहा था कैसा वैसा कुछ भी नहीं होगा सब ठीक हो जाएगा इतनी जल्दी शादी कैसे अरे दी दी क्या हुआ इसे ऐसे क्यों सोया है चले जाओ यहांसे चले आते हैं अम सर्व शक्तय नमो नमाहा सर्व काले नमो नमाहा परमेश्वराय नमो नमाहा ओम भू देवाय नमो नमाहा ग्रेश देवत आब्यो नमो नमाहा जूस पी लेजिए ए मुझे डाइपर किसने पैनाया झांत tenderव様ल्हामी या देविसरो भूटेशू बुद्धी रुपेन संसिता नमस्तसै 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 कशाग फ्र आमों नमाहा यादेवी सर्भूतेशू लक्ष्ट्वी रूप अरता नंता टृम्स तृम्स निया च्छाइड देना के इसे निकालने से यह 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 से नहीं निकलेगा इसे दो मिनिट पानी मैं भीगा हो तभी निकलता है एे, एे, क्या कर रहा है, तुझे जरा भी सबर नहीं है क्या, अगर उस दिन 5 मिनिटे पर शबर रखा होता न, तो कम से कम तुम्हारे वी इंच बात तो होती, क्यों, हमारे वी इस बात नहीं हो, इसका दुख हो रहा है तुझे नहीं यार शादी के परिम बताया सटेए यार करने दे शादी करके मरने दे तुझे लगता है अगर उसकी शादी हो जाएगे तो मेरी फीलिंग्स बदल जाएगे वह करनेवाली नहीं है कर चुकी है सच कह रहा हूं कल दो फिर को इसकी सादी हो गई कि अधी तो कहा जारे अब तो कुछ नहीं कर सकता है अब आपिने मुझे जह का था कि सब कुछ ठीक हो जाएगा अधी आधी अधी कहां गया होगा पंडिजी आप शुरू कीजिए आदी ये आदी ये आदी इदर देख आदी गाड़ी मेटना ये आदी मेरी बात सुनना ये सुनना गर मांगे तो तू चुपकर याद तू बहुत फ्रप्रब्लम होगी, भाई ये! ये आदी क्या कर रहा है! मीरा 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 इटर यादर प्रश्क्नाहि अट्रिम यादि आदी आदी अफ़ितौ प्तवररलीश चाहिंड़ू क्या ये जडिदा रीज तो ये mgरज.. मिना वंजो मिना मेरे साथ चलब मारो इस कमीने को और आज के बाद ये मेरे क्फल में आना चाहिए हंती रसली है खब कर दो सर उनको रोक लीजे सर उमभर जाएगा बिचारा सर प्लीज उसर रोक लीजे सार मिरोड तो मैं देवारी तो मैं भी पताताओ अगर मार ना बन नहींगे ना तो इस मुटेगा से फोड़ दूगा रुको जाओ यहां से चालो सावब कंदर जाओ जा आदी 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 उच्छ चलो आदी चलो यहां से मिरा आदी चलो यहां से मिरा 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 भाराव मिरा प्लीज यह ले यह बार्दर यह शादी अच्छली इतनी पावफुल होती है हम इसके बारे में कुछ कर नहीं सकते कुछ नहीं कर सकते क्या अब बस चुप रहना चाहिए क्या मैं दो दिन बेहोश कह रहा है उसने शादी कर ली यार जब उसे शादी नहीं कर नहीं है तो मजबूर कैसे कर सकते है अब मैं क्या करूँ उसके घर इतना बड़ा जगड़ा हुआ उसने एक बार भी पलट कर नहीं देखा नहीं यार ये सब आसानी से गिव अप कर देते हैं नहीं यार शायद वहां मंत्रे चल रहे थे तो उसे सुनाई नहीं दिया होगा ठीक है अब तू क्या करना चाहता है देख वो मेरी मीरा है इसे चोड़ना ठीक नहीं है पुलिस स्टेशन में फोन करके पुलिस को यहां आने के लिए बोलो सिगरेट है बिड़ी लेगा ए उसे अंदर लेकर आओ ए भाई पुलिस स्टेशन में सिगरेट पीना मना है इसे समझा नहीं सकता अर्थेव इसे पीछे के दर्वाजे से लेकर जा जा आदित्या कितनी बार उसकी घर में जाकर हमारी इज़त मिट्टी में मिलाएगा शरम नहीं आती मा बाद में बात करते हैं तो चुपकर शादी में आए सारे महमान तेरे पापा से पूछ रहे थे कि आपका चोटा बेटा कहा है तु हमारी ग्रूप फोटो में भी नहीं है क्या सीली बाते कर रही हो मा ग्रूप फोटो, ग्रूप फोटो, ग्रूप फोटो चाहिए तो फोटोशॉप कर लेना, सिधात, पुझे कोई दुख नहीं, मैं तरी शादी अटेंड नहीं कर पाया, ऐसा कुछ भी नहीं, मेरे घर से निकल जा, सिप्शन के बाद चला जाओंगा, उसकी कोई जरूर नहीं पाप, पाप, प्लीस पाप, यह क्या था रहे, निकल, जा यहां से, अरे, गेड आउट, सुरियो नहीं, पापा, ए, सिधू, ए, बेटा, उसे अंदर बुला लो, पापा, मैं बताया था ना, वो बीमार है, उसे अक्यला ही रहे नहीं ते लिए, आपा, उसे अंदर बुला क्यों, उसे भी दस्त है क्या, चुप रहो पापा, जब भी देखो, दस्त, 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 और कुछ आता नहीं क्या, अचा पापा, आपकी अलमारी से विस्की ले लिए है, मैंने, ठेक है बेटा, वो अभी कुछ निखाएगा, तू वापस ले जा, हाँ, हेलो, तू शादी में क्यों नहीं आया, यहां आएगा तो घर पे ज़रूर आना, ठेक है बाद में बात करता हूँ, बोल भाई, मुझे नहीं जॉप मिल गया, कॉंग्रेट्स यार, तो अब तुम नहीं लैस्ट चार्ट कटे जा रहे हो, एह, तुने कहीं मीरा को देखा क्या, वो मुझे क्यों दिखाए देगी, तू अपनी स्कूटर लेने नहीं गया था क्या, नहीं यार, मैं नहीं गया, पापा को भेजा था, तो अपने पापा से पूछना कि क्या उन्होंने देखा, मीरा को, अरे अभी तो मैं क्लिनिक में बाद में फोन करता हूँ, उन्हें ध्यान दिया पार्थेफ, मीरा ने कॉलेज में कभी किसी से नजर नहीं मिलाई थी, शीज़ ब्यूटिफुल गर्ल बट शीज़ लुक्त अट में, उस दिन से स्टार्ट हुआ, इस सम्माचिक मैं, लेकिन उस दिन क्या का, हमारी कास्ट, हमारी इज़त, किसने सिखाया उसे हैं, कहां से आया ये सब, इस ब्लड़ी क्रूल मैं, इस उन्फेर, तस वत इस, अगर मीरा और मैं साथ होते हैं, तो हमारा एक बाइप्रोड़क्ट होता, अब ब्यूटिफुल बेबी, अगर बिज़त, इस बात को बिल्कुल नहीं मानता, फर्स्ट नाइट के बारे में पागल हो जाते हैं, सब के सब, कथे कहीं के, ए, इस टिपेंड ओफ एंडिविज्वल यार, आदी, मेरा की शादी होए चार महीने हो गए, वो अपनी लाइफ में मूव कर गई है, एक तू है, जो लाइफ में पत्थर की तरह स्टक हो गया, मेरा की शादी हो गई है, शादी हो गई है, पांच सो बार बोल चुका है तो, ऐसा है तो पांच सो बार बोलूँगा, ये, पार्थे विदर आ नहीं तुम्झे मारेगा, मैं नहीं आउंगा नहीं मारूँगा पार्थे, प्रॉमिस विदर मानले तेरी गर्डिर्ड को PMS PROBLEM है मेरी गर्डिर्ड नहीं है यार इसलिए तो कहा रहा हूं कि मानले उस वक्त तु क्या करेगा बेबी ये पेन तो हर महीने होता है, बस अगले चार देने से सहलो, फिर ये चला जाएगा, नहीं तो उसके करीब जाएगा, उससे कहेगा कि अपने थाइस पर, थाइस का मतलब बलगर नहीं है, थाइस का मतलब है लाग, गोद, तु उससे कहेगा कि मेरी गोद में सोचाओ, थोड़ा आराम कर लो, उसके दर्द को समझेगा, तुन्हें मेडिसिन पढ़ा है ना, या फिर ये सब भुला कर तो उससे कहेगा कि तुम्हें एक औरत हो तो तुम्हारे नसीब में यही लिखा है, अच्छा, फिर तो ठीक है, इसके बारे में बात क्यों किये, कैसा ठकने है, जितना बोला उसमें यही समझ में आए, अरे समझ गया, तुन्हें जो भी काब मैं समझ गया, जब महिला PMS में हो, या पीरेट में हो, तो उसे कैसे ट्रीट करना है, उसी तरह तुम्हें भी ट्रीट करना है, मैं समझ गया, उनको महिने में चार दिन समस्या होती है, लेकिन कि लुए ब्रागश करा होता तो क्राहों कई हाँ झाल frighted ठाल टोकिया थो घृस्टिंट को कही उसंक्ले फोतोग्राफर के लिए अच्छा वैंश उस दिन स्टाट कसे उगा ता उसका रिडिल डिसक फिरायक्ष्टर था हुँआ और लड़की हर दिन ऑस्पिल में फोन करती थी फियॉन्से को चिकन कहला सकते हैं क्या मसूर कहला सकते हैं क्या क्यूंकि उसे लगा इससे चॉंड़ेस हो गया था ना बोला उसे चिकन कहलाने के बज़ाए मुझे खिला दो ठीक हो जाएगा तु क्या है रे कैसे की यह सब सीरिस मतले है तुझे क्या लगता है ऐसी बेवकूफी करेगा तो तु मेरा को भूल जाएगा नहीं न अच्छी लड़की को तलाश कर और उसे गल्फिंड बना यह आधी तू रो रहा है यह आधी ची बच्चे की तरह रो रहा है रोना बंद कर रहे है इसलिए बोलता हूं जो तू नहीं है वो बनने के ट्राइ मत कर तेरी परसनल्टी की तरफ देख तेर पर सूटी कर रहा है रहे है मेरा यकीन कर कोई भी लड़की तुझ पर फिदा हो सकती है गर्ल्स होस्टल के सामने तेरे लिए लिए लग जाएगी फाल तुम्हें मीरा के नाम का इतना रो र यह हॉस्पिटल तो अच्छा है ना इतना खाली कि हुआ है हाँ मैडम यह बहुत बड़ा हॉस्पिटल है सर प्रिया मैनन आई है सर हिरोईन है सर एमजी ने उन्हें आपको ही रिफर किया है आने के लिए का हूँ डोक्टर आदित्यो व्याइपी पेशेंट पेशेंट मैं आपका फैन हो मैं आपकी हर फिल्म में देखता हूँ आपकी एक्टिंग बहुत अच्छी है अगर आप हमारे हॉस्पिटल में शूटिंग करना चाहे तो कॉल मी एनिटाइम मैं पर्मिशन दूंगा नो प्रॉब करेंगे मेडम कर देख भाल अच्छे से करना कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए व्याइपी पेशेंट बेजे में पानी का लेवल कम हो गया क्या ब्लाक और वाइट का डिफरेंस नहीं समझ में आता है असल में तुम्हारे सेंस ओगन्स काम नहीं कर रहे है हिरोईन को द यहां पर यहां पर यहां दुख रहा है तुलसी यह सर और नी ब्रेस लेकर आँ ओके सर कुछ दिन बेर स्किन रहना होगा यह लेगिंग्स वगरा नहीं पहन सकते हैं रात को सोते वक्त इसे निकाल कर सोना है ठीक है दॉक्टर अब कैसा लगर आपको वाव थैंक्स पहले से बेटर फील कर रही हूं लक्ष्मन मैडम इस वक्त बीजी है बाद में फोन किए जरा समाल कर यह क्या है सिट कि यह क्या कर रहा है हाथ दिखा है जो कि चोल सब क्या है यह सब क्या है यह मेरा सामान नहीं है यह पीटर का है उसका बाप गाउन से वापस शुर में तो अशिल पास यह एगो ट्रिप और कितने दिन ये इगो ट्रिप है अधित्या लेसन पापा से मैं बात करूँगा सब कुछ ठीक हो जाएगा हम ओके बात पापा की नहीं है I just need some space कैसा space यार घर छोड़े हुए चार महीने होगा तु बैस करने के लिए आया क्या ओके तेरा फेवरिट है रॉयल इंफिल्ड इंटरसेप्टर मैंने ओर्डर किया है घर चलना मैंने यहाँगा अपने घर चलने कह रहा हूँ चांस ही नहीं है ब्रो मैं कई नहीं जाऊँगा क्यों इतना जित कर रहा है तू कितनी मुश्किल से तेरा अड्रेस मिला है किसने बोला था अड्रेस डूडने के लिए मैंने बोला था क्या दिख रहा है न मैं ठीक हूँ मैं तुझे लिए बिना यहाँ से नहीं जाऊँगा समझा तू चलना और बता हनीमून के लिए कहा गया था कहीं भी नहीं क्यों क्योंकि तू घर से चला गया था तो फिर मैं कैसे जाता मतलब तुम दुनों के बीच नहीं वैसा कुछ नहीं है घर में छोटे बच्चे की आवाज कैसे आएगी दो साल तक कुछ नहीं उसके बाद प्लान करेंगे प्लान करोगे? ऐसी चीज़े कोई प्लान करता है कि इसका अपना एक फ्लो होता है नाचरली आट अट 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 लव यूनो रोलिंग यस सार अक्शन मूव मूव सर गुड मॉनिंग सर चाई या कॉफी? जूस है क्या? हाँ है सर सर मेडम शॉट में बीजी है पांस मिनट में आ जाएंगी सर जूस हाई आदी हाई मैंने सोचा नहीं था कि तुम आओगे अब गुटना कैसा? पहले से बेटर है शूट के बाद नीपैट बहन का रखती हूँ यही जानने के लिए आये थे क्या? कहानी सुनाने आया था कहानी? सुनाओ ना जब कॉलेज में था तो मेरी एक गर्ल्फरेंड थी मेरा नाम की हम अलमुस्स साथ रहते थे लिविंग इन उस लड़की की शादी हो बही है उसे बुलाने की मैं कोशिश करता हूँ लेकिन कुछ वरक आउट नहीं होता मुझे फीलिंग नहीं चाहिए तो मेरा मेरा मेडिकल सर्टिफिकट ला सकता हूँ आउपनली कुछ रह करते है फ्रेंड बेनेफिट्स नो स्ट्रिंग अटाच्च्ट नो क्वेस्टिंस आस्ट इल बी फैंटास्टिक क्या क्या दिया क्या दुम्ह सोचने के लिए वक्त चाहिए अदी प्रिया ये मेरा दोस्त है लक्षमान ये स्पैड़ ये अदी ये पार्थेव बैक्षमान ये देख तेरे लिए सर्प्राइज तरुन वाट्स आप ब्रो गुद टू सी यू कैसा है तू मैं अच्छा हूँ यार कबाया आज ही सुबाया तेरे लाइसेंस का क्या हुआ लाइसेंस क्लेर हो गया ये अच्छा है ये अच्छा है ब्रो नाइस नाइस और बता वाट्स आप हरे यार काविया के उसके घर आ ले लड़का देख रहे है उसी टेंशन में उसने मुझे अजेंट इबुला लिया यार और मैं आ गया इतना सीरियस थे तुम्हारा रिलेशन्शिप हाँ तो देख दोस्त मैं बस ये कह रहा हूँ हर कोई पैसे के पीछे पागल हो रहा है थोड़ा इजी ले ले बात बनी तो ओके नहीं बनी तो डबल ओके वरना मेरे जैसा बन जाएगा कैसी बाते कर रहा है तुझे किस चीज की कमी है रहे यहां तु हिरोन के साथ बैठा है अच्छा बता तुम दोनों क्या सीरिस बात कर रहे थे शौट डिसकेशन हो रहा था क्या सेट हुई भी है कि नहीं वर्किंग प्रोसेस है बक्वास मत कर मैं सर्फ बात करने के लिए था ओ यह तरुन मैंने क्या कहा था नाइट में सूरज दिखेगा टीवे में बताया था ना उसे मीरा के बारे में बताया मैंने मैंने उससे थोड़ी सी फिजिकल हेल्प मांग लिया फिजिकल हेल्प तो मैडम ने फिर तुझसे क्या कहा मैडम दीरे दीरे हां बोल देगी एक पार्थर हां बोल लड़की को क्या हो गया मेरे कपड़े इस्तरी कर रही है कौन सी लड़की रहे प्रिया यार प्रिया एभी तू कहां पर है मेरे फ्लाट में हूँ उसने काफी पिला कर जगा दिया ओ पी ली गया काम पूरा हो गया इतना सोचेगा तो दिमाग घेज जाएगा अरे अब तो हो जाएगा ना हैपी जर्नी ए जो मैं बोल रहा हूँ नहीं सब ध्यान से सुन मैंनोस लड़की की विकिपीडिया पेज को पढ़ा है वो लड़की हैदराबाद IIT से पढ़ी लिखी है और उसके पिता दिल्ली हाइकोट रिटराइट चीफ जस्टिस है समझ गया ना सुनना तुझे इससे बढ़ी लड़की नहीं मिलेगी मेरा की शादी हो चुकी है वो चैप्टर खतम हो गया है तो आखिर कब तक मेरा के नाम की माला जबता रहेगा मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तुम्हें खिरोईन हो और एक मासूम लड़के को यहां लेकर आई हो किसी ने देख लिया तो क्या सोचे कर लक्षमन है ना बाहर उपस ओ यह अधी अधी ओ आधी ओ लव यू अधी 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 क्या हुआ मैडम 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 आप अंदर बेटिए अधी वेट उटार में तो फिरी आई लव यू सब क्या है पक्वास अधी चलो कार में बैट कर बात करते हैं प्लीज हम दूनों के बीच कुछ नहीं होने वाला हमारे बीचे लव क्यो ला रही हो इंटेलिजन सीरो है क्या वा यू ब्लड़ी इमोशनल देखो ना अब मैं तुमसे मिलूंगा ना तुम्हें मुझसे मिलना चाहिए अच्छा रेली एक बात सुलो अधित्या वो लाइफ मीरा के साथ ही खात में हो चुकी है तुम्हें क्यों समझ में नहीं आ रहा है मैडम लक्षमत जाओ यहां से एक बात सुलो अधित्या वो लाइफ मीरा के साथ ही खात में हो चुकी है तुम्हें क्यों समझ में नहीं आ रहा है हालो हालो सर हॉस्पिटल से तुल्सी बात कर रही हूं हां बोलो तुल्सी सर प्रभु सर का ही केस है एमजेंसी है सर ए तुल्सी आज मेरी चुट्टी है यार जानती हूं सर पर हलो सर यहां कोई नहीं है सर तुल्सी सर एमजेंसी केस है सर ए तुल्सी नहीं मैं सरजरी करने के आलत में नहीं हूं तुल्सी कल देख लेंगे सर सर प्लीज सर चाहिए तुम्हें आपका पैक तयार करके रखूंगी बहुत क्रिटिकल है सर पेशिंट का बहुत सारा ब्लैड लॉस हो चुका है वो मर सकता है ठीक है फॉलो देशिक्स पेशिंट को एंटिलेटर पर रखो में आ रहा हूं ओके सर सर यह पेशन खाली आपके सरा बहुत प्सक्षा नहीं है सर यह पेशिंट है सबकुछ नहीं है ना कर दोगर त्रॉब के लिए बेडि़ा कि लिए उन्मा सर्से हम I तुलसी क्या है यह सब वट हपेंड यह और विट होस्पिटल के रेपूटेशन का मामला है चाहे कुछ भी हो जाए मैं उसका लाइसेंस केंसिल कर दूंगा जिसने इसब किया है मैं किसी भी हद तक जाऊंगा अपने फेबरेट डॉक्टर को बोल देना मैं उसे कोर्ट में मिलूंगा मैं यहां से सिधा जाएंगी तो 1709 फर्स्ट में ओके थैंक्स ए तेरे लिए कुछ खाने के लिए लेकर रहा हूं सिगरेट है क्या सिगरेट अधित्या हलो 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 आंट चाहिए लेकिन किसी की सुनता कहा है जर उसे सुनना होगा नहीं तो मर जाएगा बहुत पीता है क्यों बेटा है मैं डेली पीता हूं उससे आपको क्या मुझे ऐसा ही रहना पसंद है जिस लेट मी बी जब देखो तब सवाल करके परेशान करते रहते हैं यह आप कैसा सवा कर रहे हैं is this how you handle a sensitive issue let's face facts डॉक्टर आदित वर्मा हमारे कॉलेज का टॉपर है वो वन ओप दी बेस्ट डॉक्टर है सेंट पैट्रिक्स का हाँ वो थोड़ा गुस्से वाला जरूर है मानता हो मैं इस बात को लेकिन एल्कोहल और ड्रक्स वो ऐसा नहीं कर सकता एक अच्छ क्वालिफाइड डॉक्टर होना इतना असान है क्या बट इंडियन मेडिकल कॉंसिल इंडियन मेडिकल कॉंसिल डॉक्टर्स के लिए है यह हमारी आपस के बात है नौट फॉर मीडिया एंड पॉलिटिक्स दादी मा कल तक आप मुझसे पूछ रही थी कि वो कहा है अब जब आप जान चुकी है कि वो कहा है तो आप जाती क्यों नहीं मैं उसे इस हालत में नहीं देख सकती मुझसे यह नहीं होगा बिटा मत देखिए एट लिस्ट फोन पर तो बात कीजिए आप उसे बुलाएंगी तो वो ज़रूर आएगा दादी मा सिदाद जब हम किसी से दिल से प्यार करते है न तो मरना अलग बात है पर छोड़ कर जाना अलग फर्स्ट केस में वो इंसान वापस नहीं आएगा ये सोचकर हम अपने दिलो दिमाग को मना लेते हैं मेरी तरह सेकिंड केस में हम आसानी से इस बात को नहीं मानते इस वरी पेनफूल आदित्य की तरह मैं उसकी हेल्प कर सकती हूँ लेकिन उसका दर्थ शेर नहीं कर सकती वो तो उसे अकेली ही सहना पड़ेगा अहां तो उसे ऐसे ही छोड़ देना चाहिए सफरिंग इस वेरी पॉसनल सिधात लेटिम सफा सबस्क्राइब इस वेरी अख बुदाएब इस वेरी छोड़ेगे जस वेर थाउर हेँ झाल तरा यह आदी, Mr. Anant Nair एक successful lawyer है यही तुम्हारा case handle करेंगे और अगर तुम इसे बार-बार case case मत का हो जैसे कि मैंने कुछ गलत किया है क्योंकि मेरी नजर में यह case है ही नहीं उस दिन emergency में कोई नहीं था इसलिए मैंने जाके handle किया वैसे भी patient अभी जिन्दा है न ऐसे case में patient जिन्दा है medical negligence case में बदलेगा स्वाधित्य चेल में उस दिन तुमने कितना पिया था criminal negligence सर उस दिन hospital में मैं किस condition में गया मुझे ही पता है I had lost motor control किसी तरह बस बात कर पा रहा था मैं चेर में बैठा और head nurse को guide करके surgery करवाई medical negligence my foot वो हम लोगों ने भी सुना और हमें समझ में आता है Are you a surgeon? Sid, ये आदमी हमारे ही side है न? Of course तो फिर ऐसा क्यों बोल रहा है I don't like his interrogation tone Aditya, please ये case बहुत दूर चला गया Indian Medical Council भी involved है Sid, I need a better lawyer Hospital management तुझे guilty proof करने में लगी है As a womanizer, as a drug addict As an alcoholic womanizer For God's sake Already TV में, newspaper में सब जगा बात चल रही है मुझे तुम्हारा support चाहिए ताकि तुम्हें इससे निकाल सकूँ Aditya, तु सुन रहा है Please, यार मैं तुझे बचाने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ Please, यार बस थोड़ा presence of mind चाहिए ये eye witness material है इसमें तुम्हारे patients ने sign किये है कि तुम wonderful surgeon हो ये कुल 484 radiographs है Your total working days are 214 Total count of surgery are 486 उसमें से एक दो case out of station है बट आपके hospital logbook में entry की हुई surgery के cases 300 है Logbook जूट बोल सकता है लेकिन radiographs नहीं क्योंकि हर radiography में डॉक्टर आदित तिवर्मा यानि तुम्हारा ही नाम दर्ज है I can give you the backup also Plus ये है कि patient अभी तक जिन्दा है So हम उसे कुछ पैसे देकर manage कर सकते हैं So easy Minus ये है कि hospital management ने आपका blood sample collect किया है जिसमें alcohol level 140 प्लस आया है And you are high on cocaine तो अब हम क्या करें Good question हम उस blood test में preservative add करेंगे फिर formal test level में variation होने की वज़े से result गलत है ऐसा कहकर blood test को invalid कर सकते हैं बाकी में देख लूँगा तुम अभी चाहें जितने पैसे देकर manage कर रहे हो लेकिन उस manage को अपने face पर कभी मत दिखाओ Okay? Bye Thank you Adi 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 Hey Parthi कहाँ है अरे वो Adi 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 Hey Adi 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 kya karraaa Adi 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 h आदी, इदर दे, उड़ जा, आदी, ए, देख रहे इदर, खीच, खीच, चल, खीच, जली खीच, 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 खीच ना आदी, खीच, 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 आदी अदी अब कैसा है वो अब ठीक है ए तेरे भाई ने कितनी तकलीफ से तेरे लिए इनकोट हाउस हीरिंग रखी है तैयार हो जा और नॉर्मल रहने की कोशिश कर अब पीने के बाद नॉर्मल कैसे रहते हैं यह तू मुझे सिखाएगा ए ए ए ए ए ए पैंट भी तो पैंड ले से भी इनको लिकर सर्व करती हैं इंफेक्ट सजरी डरेसिंग रूम में भी काफी सारे ड्रक्स पाएगा है यह सब के साथ रूडली बिहेब करते हैं यह सारी बाते मुझे बाद में पता चली पर टॉक्सिकॉलजी रिपोर्ट बिल्कुल क्लीन बता रही है आपको प्रूव करना होगा इस तरह एमोशनल स्टेटमेंट कोट एक्सेप नहीं करता 300 रिकॉर्डड विडियोज और टेस्टिमोनीज हम वो तुझे याद है क्या है अब यह केस तेरे फेवर में ही है इसे खराब मत करना लेकिन यह गलत है इनके सारे डॉक्यूमर्स मुझे दीजिए मैं इस जदार क्या है यह सब कितना पैसा दिया तुने ने अधित्य शांथ यह तो बापा को देखना बापा को यह सब पसंद नहीं है यह क्या बोल रहा है तू ज़रा चुपो जा यार मैंने गद्धरी की है अपने प्रोफेशन से प्लीज यार बात मान अगर आज पैसे खिल करकेश जीद भी जाऊंगा तो डॉक्टर के नाथे मैं काम कैसे करूंगा शट अप वाधी अधी अधी आधी अधी आधी अधी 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 लिविंग अ लाई कुछ मत बोल मेरी पात सुन प्लीज प्लीज अगर मैं पी चल चला जाऊंग तो तेरी इस्ट कम हो जाएगी तुम किस तरह का केस हानिल कर रहे थे, आपके एपोजिशन वालों का कहना है कि आप उस वक्त होश में नहीं थे, और आधे होश में आपने हैड नर्स को डारेक करके पेशिंट को स्टेबिलाइस करके सर्जिरी की, क्या ये सच है? क्या उस दिन तुमने सर्जिरी के पहले किसी तरह का नशा किया था या फिर कोई आलकोहल कंजूम किया था और एनी अदर फॉर्म आफ सब्स्टेंस अब्यूस? नहीं लिया पॉल I'll repeat the question क्या तुमने किसी तरह का ड्रॉग्स लिया था या आलकोहल कंजूम किया था सर्जिरी के एक दिन पहले? प्लीज यार, प्लीज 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 येस क्या तुमने सर्जिरी के दिन शराब पी थी? येस, I was drunk उसके अगले दिन भी पी थी मैंने मैंने नशे में ही सारी सर्जिरी की है और मैं इस वक्त पी नहीं इस वक्त पी नशे में हूँ येस, I am an alcoholic I have a drinking problem अधी, अधी येकिन अज तक मैंने किसी पेश्ट को नुक्सान नहीं पोचाए और मैं प्लूद तो से इट I am good at what I do, goddammit लेकिन पेश्ट का डॉक्टर पर भरुसा होता है वो मैंने तोड़ दिया है and I do not deserve to be a doctor इसको ऑस्पिटल से कोई लेना देना नहीं प्लीस, make that clear I think there is nothing more to say अगले पाँ सालों के लिए तुम्हारा लाइसेंसी इस कर दिया गया है उसके बावजुद अगर तुमने प्रैक्टिस करने की कोशिश की you will be put behind the bars for three years Dad I'm sorry, Sid I'm sorry section 269 of the IPC causing hurt by act endangering lives or personal safety of others whoever causes hurt to any person by doing any act so rashly or negligently has to endanger human life for the personal safety of others shall be punished with imprisonment of either description for the term which may extend three years or with fine which may extend up to 500 rupees or with both यस्तुमिर दिया औिया एक्षी ईक्षी का स्क्षी साव मैम चलिया कैंगे कि अगव अगव कि अगव कि अगव कि अगव कि यह रहे तू फिर से पीने लग गया है क्या तो इसी में मज़ा है भाई वैसे में यह पूछना चाहता था कि सारा समान का है सब बेच दिया क्या तेरी दीदी के पुर्णे रिदी के लिए पैसे चाहिए थे न इसलिए बेचना पड़े लगता है कि अगर तुझे पैसे चाहिए थे तो फिर मुझे बोल देता ना पार्तिफ पैसे अंदर रख अरे मैंने तुछे कई बार पैसे लिए वो समझ के रख ले उस इन तेरे गर पे खाना काया ना उसी का इसाब रख ले ज्यादा नाटक मत कर यहले पकड़ यह क्या खर रहा है में करिमस हेलो मिस्टर कोई है की नहीं यहां कैसी अरे मेरा फ्रेज का है रे फर नीचाट एय मेरा सामान का है अभलो क्या चल रहा है इधर यहां से निकलो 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 पुलीस को बलाओं गा यहाट उट तुम्हें कल एक जगह दिखाओंगा ब्रो तुम्हाज के रात वहीं सोज जाओ, ओके ब्रो, यहां पे सोजाओ, बहुत अच्छी जगह है, कोई कुछ नहीं बोलेगा, सुबह तुम्हें कच्छी जगह सेट कर देता हूँ, ठीक है ना? साइब, क्या हुआ? आपके दोस्त यहां नहीं है, खाली करके चले गए कहां चला गया? मुझे नहीं पता सा अरे भाई, पैसा तो देकर जाओ इसको क्या बोल रहा है, मेरे रेकाउंट में लिख ले तु खुद फोकटिया है ए भाई, दो चाय, दो दिम ब्रो, तिस घर सेट हो जाएगा टेंशन मतलो ब्रो, मैं हूँ ना, हम लोग एकटीब में है अरे यमा, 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 ये कूब सूरद, अरे चाय आजाएगा कि नहीं ये, तु यहाँ पर क्या कर रहा है, तुझे पता है, मैं तुझे कहा कहा डूंड रहा हूँ, बेवकूफ कहीं का ये, चल निकल, निकल भाई, दादी मा अब नहीं रही ये, चल झाता है को इ हे प्रोचर इंस ये, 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 ये विर ब visionary अधित्या बेटा बैठ जाओ नहीं कोई बात नहीं आप बैठ चाहिए पापा कहा है मा वो वहाँ पर है पापा आप यहाँ अकेले क्यों बैठे हैं पापा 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 आप कैना अंडिस्टैंड पापा कि आप कैसा महसूस कर रहे है दादी के गुजरने का सबसे ज्यादा दुखा आपको है पापा हमने कभी सोचा भी नहीं था कि यह दिन आएगा दादी के जाने से ऐसा लगता है घर की रौनक ही चली गई है सब कुछ सबने जैसा लग रहा है पापा लाइफ में पैदा होना प्यार होना वापस जन्म लेना और फिर से मर जाना पस टेन परसेंट होते हैं यह इंपॉर्टन्ट मॉमेंट्स बागी 90 परसेंट तो इन मॉमेंट्स के लिए हमारे रियाक्शन्स हैं। पापा यह आपके लाइफ का एक इंपॉर्ट्न हूमेंट है पापा उचाएए प्लीज आपसे मिलने के लिए बहुत लोग उन्तजार कर रह थुझ आप मेरी बात मानिये और अंदर चलिए उठी samhपा प्लीज मेरी बात मानिये उठिजां यह चलिए चलिए प्रबने को एंग से लगार कि वार की लुक भार कि एंग जब दो प्रदी आप रख एंग डदी मागक अपवरेट सोंग अराम से, अराम से, अराम से, अराम से देखो, बोडी को समाझ के, बोडी को समाझ के ए बोडी कौन बोला? आदी, शान्त रहे कोई बात नहीं, बेटा, दे काफी दिन हो गए, कॉलिज में मैं ऐसी पीता था, ये ले नहीं, पापा अधित्य, अंग्रेजी में एक कहावत है इस नौट दे गुडबाई देठाट, बट दे फ्लैश्पैक इट फ़लो ये तेरे लिए बहुत सिंपल लगेगा, लेकिन इसमें काफी सच्चाई है आई थिंक ये समझने का टाइम आ गया है पापा, आपा अरे, मैं आज से सारी बुरी आदते छोड़ दूगा, I promise इट्सो के आदित्य, मैं समझ सकता हूँ वाइ डूंट ये के ब्रेक, आई थिंक यू डिज़व इट इसमें बहुत कुछ करना बागी है ऐसे टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं भईये यू टन लिना झाल कर दो योरोप आया है एक फोन नहीं कर सकता था क्या मैं जहें रहता हूं यहां से दो घंटे का रास्ता है मैं फोन करता हूं तो फोन नहीं उठाता हूं श्या तेरी मर्जी विसे यहां क्या कर रहा है यहां आने से पहले मैंने मीरा को देखा मुझे लगता है श्यादी जबरदस्ती करवा दिया ओके लेकिन प्रेगनेंसी तो क्या हुआ वो मेरी है यार वही है वही मीरा उसके शाती हो गई प्रेगनेंट हो गई तो कुछ बदल जाएगा क्या आदी जो बोल रहा है सो समझ के बोल रहा है न मैं आज रात वापस जाने वाला हूं उस दिन मैं नशे में था सब गड़ड कर दे आज पूरे होश में हूं अब भी बोल रहा है मीरा मेरी है उसे मेरे पास आने से कोई रोक नहीं सकता मेरा की शादी हुए नौ महीने हो गये है अभी वह किसी और की भीवी है वड़ा तरीके से बात करना पूराने इस्टायल में बात मत करना संजया है अगर तुन्हें कुछ भी गड़बड की ना उधर देख रहा है वो एक्सेसाइज कर रहा है वो हड़ी पसली तोड़तेगा समझ गया ना देख मीरा आगी मीरा मुझे तुम से कुछ बात करनी है मीरा प्लीज मेरी बात तो सुनो मीरा बेबी तुम गुस्से में हो मैं समझ रहा बेबी प्लीज बेबी एक बार मेरी तरफ देखो आँटी थोड़ा सा पानी दीजिए मीरा मीरा प्लीज बेबी वाई यू इग्नोरिंग मी ठीक है मुझसे बात मत करो लेकिन मेरी बात तो सुनो मुझे क्यों सुनना होगा उस दिन मैंने कितना कहा था पर तुमने सुना तो अब मैं क्यों सुनो चले जाओ यहां से जसको मैं जाने के लिए नहीं आया मीरा तुम्हे साथ ले जाने आया हूँ चलो तुम्हें बिल्कुल शर्म नहीं आती न बेबी ब्लीज बेबी यह सब क्या है बेबी हम दोनों ही खुश नहीं है मेरे साथ आओ हम साथ रहेंगे मैं खुश हूँ यह नहीं ये डेसाइड करने वाले तुम को न होते हो बेबी हम तुनों अलग-अलग रहकर खुश नहीं रह सकते I know that मैं होश हूँ तुमने मुझे कहा था ना किसी भी लड़के से शादी कर लो याद है ना तुम्हे थांक्यू सो मच तुमने जैसा कहा था बिल्कुल वैसा ही हुआ अब तो तुम खुश हो ना जाओ यहांसे जाओ बेबी बार-बार जाने के लिए मत कहो चलो मेरे साथ उस दिन तुमने मुझे टाइम दिया था ना छे गंटों का याद है तुम मुझे छोड़कर कैसे चले गए उन छे गंटों में मेरी जिन्दगी बदल गई आदी और तों के लिए घर में कई रेस्टिक्शन्स होते हैं तुम्हारी कोई सिस्टर नहीं है ना इसलिए तुम नहीं समझ पाऊगे सब कुछ पार करके मैं उस रात तुम्हारे घर आई थी तुमसे मिल नहीं पाई मैंने ये भी सेहन कर लिया उमीद कर दे थी कि तुम आओगे लेकिन तुम नहीं आए और सब कुछ खत्म होने के बाद दो दिन बाद तब भी तुम शान पैठे रहे तुम सब कुछ भूल गए नहीं मीरा तुम उस दिन आई थी ये उसे पता नहीं था प्रॉमेस तुमने फोन नहीं किया इसलिए साइको हो गया और मार्फिन इंजेक्शन लिया जिसका ओवरडोस हो गया तेर वेरी हॉपलेस सिच्वेशन दाट नाइट जस्ट मेस हो गया वरना मर जाता दो दिन के बाद होश में आया और इस बीच तुम्हारी शादी हो गई तुम्हारे भाई की शादी हो गई ये सब इतनी जल्दी हुआ जब उसे होश आया तो तुम्हारी शादी के बारे में सुना उसके अगले पल इसके पिताने से घर से निकाल दिया वो हॉस्पिटल में काम करते हो अकेले रहता था वो घर भी तब गया जब उसकी दादी मर गई ये सारी बाते तुमें नहीं पता है मैं उस दिन इतना दूर आथा मीरा लेकिन तुमने एक बार भी पलट के नहीं देखा कितने दूर थे हिमालय परवत पर थे क्या बोर्ट क्लब से आड़ यार बस इतना ही न और मैं क्यों देखती ऐसे भी तुमा आए क्यों थे वहाँ मार खाने प्लीज डॉंट रमाइन मी ओल दाच्छ इसको बेभी प्लीज प्लीज काम डाउँ ठीक है मैं अपना चैरा नहीं दिखाऊंगा लेकिन एक आखरी सवाल पूछता हूं उसका जवाब देतो पूछो मेरे साथ आने से तुम्हें कौन रोख रहा है यहीं ना दिस मीरा दिस इस फ्लेश इन ब्लॉड ओ रेली मीरा है मेरा यकीन करो मैं तुमसे कह रहा हूँ मैं सब कुछ संभाल लूँगा यह सोसाइटी हमारी फैमिली यह फ्रेंड्स सब के सब भाड में जाए मीरा इसके बार में ज्यादा मत सोचो मेरे साथ चलो ठीक है अब मैं तुम्हारे साथ आऊंगी और जब यह बच्चा पैदा होगा यह बापा किसे बोलेगा मुझे बोलेगा सुनने में कितना अच्छा लगता है ना लेकिन मुझे विश्वास नहीं होता तुम्हारे पास तो तुम्हारी हेरोईन है तुम्हें जो प्यार करते हैं उन्हें भूलने के लिए ते तुम्हारी शराब है और ड्रक्स भी अब जाओ यहां से नहीं मीरा उन दोनों के बीच ऐसा कुछ भी नहीं है ए पार्टेफ मीरा तुम्हारे अलावा मेरे लिए कोई ज़रूरी नहीं है तुम कहो तो मैं तुम्हारे हस्बन से बात करता है मैं अभी जाकर उससे मिलता है तुम्हें एक बार हां तो कहो प्लीज सामने हो बैठो कम ख्लोजर बैबी तुम मेरे बिना इतने दिन कैसे रह गए बताओ शादी होने के तीसरे दिन मैंने वो घर छोड़ दिया मैं तुम्हारे पास नहीं आना चाहती थी क्योंकि मैं तुमसे बहुत नारास थी I was so angry with you मैंने ममी पापा से भी मुलाकात नहीं की यहीं पास के होस्टेल में रहकर क्लिनिक में काम करने लगी मेरा पुस्सा कुछ बाद कम हो गया मैंने तुम्हारे पास वापस आने की सोच और फिर मेरा पेरेट सोना बंद हो गया मुझे पता चला कि मैं प्रेगनेंट हूँ और फिर मुझे तुम पर और ज्यादा गुस्सा आगिया कुछ दिन अबाद मैं तुम्हें पेरेट से देखना चाहती थी फिर मैंने पेपर और मीडिया में उस हिरोईन के साथ तुम्हारे रिलेशन के बारे में पढ़ा मैं बहुत अफसेट हो गई चांदे हूँ मैं इसी दिन का इंतजार कर रही थी उमीद कर रही थी कि तुम मुझे जरूर ढून लोगे और आज आज तुम मेरे सामने हो आदी मैंने अपने पती को खुद को छूने तक नहीं दिया अपने नस्दीग तक नहीं आने दिया आदी तिस इस नॉट जिस फ्लेशन ब्लाट मैं तुम्हे क्लियरली बता देती हूँ तिस इस यो बेबी यह सादी मैंने कई बार सोचा के तुम्हे बतादू लेकि तुम्हे बता ही नहीं भाई मैंने इस बार में किसी को नहीं बताया यहांद की मॉमी पापा को भी नहीं I wanted to tell you first बोलो I'm pregnant You'll be a father soon I'm pregnant will be parents soon अधिए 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 तुम पर मैं कितना पुसा हो पता है सोचा था हगी इस जनम ने कभी तुने माफ नहीं करोगी मुझसे शादी कर लो आदी आज अभी अभी इसी वक्त कितना पुसा पुसा हो फुसा है अभी इसी कर दो आदा कर दोले कर दोगी पुसा पकूर हो वक्त कॉंगरेट साधी आये न सारी गलती मेरी थी तुम दोनों का प्यार कितना पवित्र था ये बात मैं समझ नहीं पाया उजह माफ कर दो जानता हूँ माफी के काबिल नहीं हो बस इतना ही कहूँगा हमेशा खुश रहो अच्छा है न ठीक है इसके भी शादी करवाता चली रहे मैं दो कभी सोचा ही नहीं था ओके गाइज ज़रा एक गुसरे के पास आओ हाँ अच्छा है अच्छा है अच्छा है अच्छा है झाल